हेलो एवरीवन, मैं Pooja Chaudhary Khushi makeovers से वेलकम टू माय चैनल. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही सिंपल तरीके से एक हेयर स्टाइल जिसके अंदर हम लोगों को crumping किस तरीके से करनी है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और किस तरीके से उसकी हमें तैयारी करनी है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो देखिए, सबसे पहले हम लोगों ने एयर टू एयर पार्टिंग करके पीछे पोनी बना दी है और आगे के जितने भी बाल हैं उनमें कर रहे हैं हम लोग crumping. Crumping करना बहुत ही आसान होता है, जो crumping मशीन होती है उसी से हम लोगों को crumping करनी होती है। उसकी वीडियो बहुत डिटेल में अगर आपको देखनी हो तो चैनल पर है, बाकी मैंने आपको आ, कुछ कुछ दिखा भी दिया है इस वीडियो में। अब आप देख सकते हैं हम लोगों ने आ, पीछे की साइड में पोनी बनाई है इस हेयर स्टाइल में और आगे के बालों में जो crumping की है उसमें हम लोग सेंटर पार्टिंग करेंगे और पहले टीका फिट करेंगे। टीका फिट जो है वो आपको कोई भी हेयर स्टाइल करने से पहले हम लोगों को करना चाहिए, क्योंकि टीका फिट हो जाता है तो उसके बाद जो भी हम करेंगे, जैसे कि पफ बनाएंगे या साइड पार्टिंग से कोई भी हेयर स्टाइल करेंगे तो वो बहुत अच्छा लगता है और बहुत आ, मतलब नीट एंड क्लीन आता है। कभी-कभी क्या होता है हम लोग टीका जो है वो आ, पफ के बाद या पूरा हेयर स्टाइल बनने के बाद फिट करते हैं, वो चीज़ मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है और मैं कभी नहीं करती हूँ इस तरीके से। तो देखिए आप देख सकते हैं हमने टीका फिट कर दिया। उसके बाद आप आ, देखेंगे कि हम लोग पफ के लिए बाल निकाल रहे हैं। इस तरीके से देखिए हम लोग पफ के लिए बाल निकाल लेंगे, बहुत ही फिनिशिंग के साथ निकालिएगा। और उसके बाद इन बालों में करेंगे हम लोग बैक कॉमिंग, और बैक कॉमिंग करने के बाद अगर हमें नीड लगी तो हम लोग फिलर यूज़ करेंगे, नई नीड लगेगी तो बिल्कुल नहीं करेंगे। तो देखिए आप देख सकते हैं इस तरीके से हम लोगों को लगा कि हमें इसमें फिलर यूज़ करना चाहिए क्योंकि इनका दुपट्टा जाएगा पफ के ऊपर। तो कभी-कभी क्या होता है ना, बैक कॉमिंग करने के बाद भी दुपट्टा अगर थोड़ा सा भी हैवी हो तो दिक्कत आती है, आपका पफ जो है वो नीचे जा सकता है। तो इसलिए हम लोगों को जो है वो फिलर भी भर लेना चाहिए। उसके बाद हम लोगों ने इसके ऊपर स्प्रे किया और स्प्रे करने के बाद देखिए आप देख सकते हैं फिंगर की हेल्प से हम लोग एक डिज़ाइन बना रहे हैं। इस डिज़ाइन को आप इसके कोम भी आते हैं, कोम से भी बना सकते हैं, जो बहुत ही दूर दूर दांते वाला कोम होता है उस कोम से भी आप लोग ये हेयर स्टाइल बहुत ईजिली कर सकते हैं। इस तरीके से ये लाइनिंग जो है ना फिंगर से तो बहुत ही सुंदर बनती है, बट आप कोम से भी बना सकते हैं। काफ़ी सारे टूल आते हैं इसको बनाने के लिए। तो देखिए हम लोगों ने जो है पफ आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है, ये बहुत ही ईजी तरीके से बनाया, बिल्कुल सिंपल बनाया। काफ़ी लोग कहते हैं कि हमें पफ बनाना नहीं आता। आई होप कि ये वाली जो प्रॉब्लम आपको है आज वो बिल्कुल सॉल्व हो गई होगी। इसके बाद अब हम लोग साइड से इनका काम करेंगे क्योंकि इनके फेस की जो नीड है वो साइड पार्टिंग की है और साइड पार्टिंग से हम लोगों को इनका हेयर स्टाइल बनाना है। तो पहले हम छोटे छोटे से पार्ट लेकर उनमें हल्की हल्की सी बैक कोमिंग कर कर और स्प्रे करके छोड़ देंगे ताकि हम उन बालों को अच्छे से सेट कर पाएँ। तो देखिए अब हम लोग जो हैं हल्का सा कोम करते हुए इसमें हल्का हल्का सेट करते चले जाएंगे। और बैक कोमिंग करने से और आ, जो हम लोगों ने स्प्रे किया उसके करने से क्या होता है कि आपके बालों में ना एक वॉल्यूम आ जाएगा, तो हेयर स्टाइल जो है वो बहुत प्यारा सा बनता है। अगर यही हेयर स्टाइल आपको मैं हाईलाइटिंग हेयर में दिखाती तो आप लोगों को बहुत पसंद आता, बट ज़्यादातर जो मेरे चैनल पर वीडियो जाती हैं वो जाती हैं मेरे रियल कस्टमर की। तो ये भी मेरी रियल कस्टमर है, इनकी रिंग सेरेमनी है, उसका ये हेयर स्टाइल तैयार हो रहा है। तो आप इसको बहुत ईजिली कर सकते हैं, रिंग सेरेमनी हेयर स्टाइल में भी कर सकते हैं आप, पार्टी वेडिंग में भी कर सकते हैं। बहुत ईजिली ये हेयर स्टाइल करते हैं हम लोग अपने पार्लर पर, बहुत होता है हमारे पार्लर पर डिफरेंट डिफरेंट उसमें होता है मतलब कि अगर आपने लहंगा पहना है तब भी होगा, अगर आपने इंडो वेस्टर्न में कुछ पहना है तब भी हम लोग करते हैं ये हेयर स्टाइल, काफ़ी पसंद आता है सबको। तो देखिए इस तरीके से बातें करते करते हम लोगों ने छोटे छोटे पार्ट में जिनमें हमने crumping की थी और जिनको हमने बैक कॉमिंग की थी और स्प्रे किया था, उन बालों को इस तरीके से जोड़ते चले जाएंगे आपस में एक दूसरे के पिन की हेल्प से। तो इस तरीके से हेयर स्टाइल करना बहुत ही आसान होता है। I hope कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अब ये जो आगे बाल बचे हैं इनको हल्का हल्का सा हम लोग हाथ से सेट कर देंगे और जो दूसरी साइड के बाल हैं उनको हल्का हल्का सा रोल कर देंगे। देखिए इस तरीके से एक दूसरे के साथ जोड़कर रोल कर देंगे। और जितने भी बाल ये हमने छोड़े हैं ये फ्लिक्स के लिए छोड़े हैं, आ, हम लोगों को इन बालों में कर्ल करना है। जो बाकी बाल बचा है अब उन सभी बालों में जो है वो हम लोग कर्ल करेंगे। तो देखिए इस तरीके से जो पोनी हम लोगों ने बनाई थी उसकी रबड़ काट दी है हम लोगों ने और उसके बाद जित पूरा बाल ये खोल देंगे अब हम लोग, क्योंकि हमें इनमें करना है कर्ल। बट उससे पहले हम लोगों ने जितने बालों को भी हम पीछे लाए थे, जो भी ये बालों की हेयर स्टाइलिंग हुई है उसमें जितना भी बाल यूज़ हुआ था, उसके बाद जो बाल बचा था वो crumping हेयर है सारा, तो उनमें हम लोग एक चोटी बनाएंगे ताकि ये जितनी भी पिन्स हमारी दिख रही हैं वो पिन ना दिखाई दें, क्योंकि ये भी बहुत बड़ा टास्क होता है कि हेयर स्टाइल में पिन ज़्यादा दिखती हैं तो बहुत ही आ, मतलब अनप्रोफेशनल लगता है। तो उसको कवर करने के लिए भी हम लोगों को कुछ ना कुछ सोचना चाहिए। तो देखिए हम लोगों ने ये सोचा कि हम लोग इन बालों में एक पोनी बनाएंगे और उस पोनी को एक रोज़ की शेप में जो है वो यहाँ पर इन पिनों के ऊपर लगा देंगे। तो ये हेयर स्टाइल और भी सुंदर लगने लगेगा, क्योंकि हमें ये अभी डेकोरेट भी करना है। हल्के हल्के से रोज़ के साथ में हम लोगों को ये डेकोरेट करना है। आप यहाँ पर टियारा भी यूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ पर आर्टिफिशियल रोज़ भी लगा सकते हैं, आप यहाँ पर ओरिजिनल रोज़ भी लगा सकते हैं। तो देखिए हमने इस तरीके से जो है ये लगा दिया इसके ऊपर। तो जितनी भी पिन्स आपको दिख रही थी पहले वो पिन आपकी दिखनी बंद हो गई हैं और उसके बाद आप देख सकते हैं इस तरीके से हम लोग आर्टिफिशियल रोज़ जो हैं वो इनके बालों में लगा देंगे, इनके कपड़ों से मैच करता हुआ। तो पिंक और येलो कलर का हम लोगों ने लगाया है, इसी तरीके के इनके नीड है इनके कपड़ों की। तो देखिए इस तरीके से हम लोगों ने जितना भी आगे से हेयर स्टाइलिंग थी वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब बाकी जितना भी बाल बचा है इसके अंदर हम लोगों को कर्ल करना है कर्ल मशीन से। आप चाहें तो स्ट्रेटनिंग मशीन से भी कर सकते हैं, आप चाहें तो कर्ल मशीन से भी कर सकते हैं। तो हम लोग इस तरीके से देखिए इन बालों को रोल कर देंगे रोलर से और बहुत आसान है ये हेयर स्टाइल। I hope कि आप लोगों को पसंद आया होगा। बहुत क्विकली हो जाता है, पाँच से दस मिनट लगते हैं इस पूरे हेयर स्टाइल को करने में। और आज आप लोगों के साथ में मैंने इसमें शेयर किया है कि टीका किस तरीके से फिट करना है, आप लोगों को पफ किस तरीके से बनाना है, आप लोगों को कर्ल किस तरीके से करने हैं। तो काफ़ी कुछ आज मैंने आप लोगों को दिखाया है, crumping किस तरीके से करनी है वो भी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर की। इन सभी की अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए, मतलब आप लोगों को हर चीज़ की अलग अलग वीडियो चाहिए तो वो भी चैनल पर अवेलेबल है। तो प्लीज़ एक बार अच्छे से सर्च कीजिएगा और बहुत अच्छे अच्छे हेयर स्टाइल आप लोगों को मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। इसी तरीके के अगर आप देखना चाहें तो उनको भी देख सकते हैं। प्लीज़ चैनल को अच्छे से सर्च किया कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बताइएगा ज़रूर वीडियो कैसी लगी। प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें और जब भी, भी सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम टू टाइम पे मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.